दोस्तो बॉलिवुट की देसी गर्ल प्रयांका चोपड़ा इन दिनों अपनी पती निक जोनस और बेटी मालती मैरी चोपड़ा जोनस के साथ लॉस एंजलिस में रह रही हैं देश विदेश में उनकी करोडों की प्रापर्टीज हैं वहीं इन दिनों खबर आ रही हैं कि इन प्रयांका चोपड़ा हॉलिवुड में नाम कमा रही हैं वहीं इनकी प्रापर्टीज देश विदेश में भरी पड़ी हैं वहीं इन्होंने अपनी एक कीमती प्रापर्टी बेच दी हैं जिसके बदले उन्हें करोडों रुपई मिले हैं जिहां आपको बता दे एक मुंब प्रियंका के तरफ से उनकी मां मधु चोपडा ने ये डिल फाइनल की है एक रिपोर्ट के मताबिक प्रियंका ने ओपने एक अपने बेच थीषे जिसे डेंटिस्ट कपल डॉक्टर नितेश और डॉक्टर निकिताम मुटवानी ने खरीद हैं दोस्तों कहा जुआ रहा है कि प्रयांका चोप्रा ने ये प्रापर्टी इसलिए बेची हैं क्योंकि उनको उस प्रापर्टी का कोई यूज नहीं दिखा तो इसलिए उन्होंने इस प्रापर्टी को ना रखते हुए इस प्रापर्टी को बेच दिया दोस्तों आपको बता दे इस एरिया को कपल डेंटिस ने साल 2021 में किराय पर लिया था जिनका काम बहुत अच्छे से बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रहा था तो इसलिए प्रयांका चोप्रा ने फैसला किया कि इस प्रापर्टी को इने ही बेच दिया जाए क्योंकि ये इसका अच्छा यूज करेंगे वेल ये प्रापर्टी लोखनवाला रोड पारवास्तु प्रेसंस के दूसरे फ्लोर पस्तित है इसमें एक ओपन कार पार्किंग स्पेस भी है प्रयांका चोप्रा को इस प्रापर्टी को बेचने के महल 7 करोर रुपाई मिले हैं दोस्तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे क्या प्रयांका चोप्रा ने ये प्रापर्टी बेच कर सही क्या क्या प्रियांका चोपड़ा को अपने इंडियन प्रापटीज नहीं बेचने चाहिए क्या प्रियांका चोपड़ा को इस पैसे की बहुत जरूरत थे इस पर आप क्या कहना चाहेंगे दोस्तो अपनी राए कमेंट करके जरूर बताईएगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अपना जरूर ध्यान रखिएगा बाबाई एंड टेक कियर